ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल। पूरा विश्व इस साल नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है, जिसकी शुरुआत भारत ने की थी। हमारे देश में योग और ज्ञान को हमेशा सर्वप्रथम रखा गया है। इस दिवस का सम्मान करते हुए टेस्टबुक लेकर आया है ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल, जिससे होंगे हर आंगन में सिलेक्शन। इस सेल में आपको मिलेंगे अप टू 90% तक का डिस्काउंट 20 से 22 जून तक। तो अगर आप भी SSC, banking, railway, UGC NET, CSIR NET, defence, AJE, GATE, state PSC और यूपीएससी से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो तुरंत जाइए और टेस्टबुक SuperCoaching में इनरोल कीजिए और अपनी तैयारी अभी शुरू कीजिए और अपने जीवन में योग के लिए हमेशा समय निकालिए, क्योंकि टेस्टबुक आपकी अच्छी सेहत और आपके सिलेक्शन की हमेशा कामना करता है।
Hello everyone, welcome to Testbook. Testbook पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। आइए दोस्तों, हम लोग हमारे आज के सुपर इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे टेस्टबुक SuperCoaching प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस जरूर करिएगा। आप सभी को पता है, बहुत अच्छे से पता है कि कल 21 जून है, यानी कि इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट करते हैं हम लोग 21 जून के दिन, और उसी के अवसर पे आप के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सी सेल है। 90% तक आप लोगों को जो है ना डिस्काउंट मिल सकता है। आप लोगों को स्ट्रिप दिखाई दे रही होगी नीचे, और के साथ में आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया होगा। आज बहुत सुनहरा अवसर है, कल भी सुनहरा अवसर है, आप लोग देर मत करिएगा। बहुत बड़ा ऑफर है, 90% की सेल। आप सिंपली जो है ना क्लिक करिएगा लिंक जो आपको दिया हुआ है, और कोई भी बैच अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो सिंपली मेरा कोड SUNILB, Sunil B code लगाना, जिससे आप लोगों को इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। नमस्कार आप सभी प्यारे बच्चों को, और सेशन की शुरुआत करवाता हूं, मैं आपको पढ़ाता हूं, सिखाता हूं। हेलो।
नमस्ते जी, नमस्ते सर, नमस्ते। बीएसएफ हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम हुआ, कंप्यूटर हार्ड आया, जिसमें वर्ड तीन सौ पैंसठ के क्वेश्चन आए थे, तेरह क्वेश्चन बीस में से। अच्छा, हम्म, वीडियो सही है, मतलब ऑडियो सही है क्या, मुझे ये बताइएगा आप लोग, ऑडियो सही है ना? वीडियो तो खैर ठीक है ही है आपके लिए। चलिए आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला एमसीक्यू आपकी स्क्रीन के ऊपर अवेलेबल है, क्या है इसका ठीक आंसर हम लोग देने की कोशिश करते हैं, समझाते हैं आपको यहाँ पे। ऑल ओके है, ठीक है। तो a blanks is a networking device that filter network traffic while connecting multiple computer और ए कम्युनिकेटिंग डिवाइस। इस सवाल का ठीक आंसर आप लोग क्या दे सकते हैं हमें, हम्म, बताइएगा आप लोग क्या ठीक आंसर रहेगा। एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो कई कंप्यूटर को जोड़ने या संचार करने वाले डिवाइस के दौरान नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर करता है। तो इस क्वेश्चन का ठीक आंसर क्या रहेगा आपका यहाँ पे? हम्म जी, ये बहुत इजी सवाल है, ठीक है ना। बाकी आप लोग आंसर जो कर रहे हैं ना सारे के सारे, वो सारे गलत कर रहे हो, मैं बता देता हूँ। न जाने क्यों आपके क्या भूत सवार हुआ है, I don't know. इसका ठीक आंसर स्विच है, आप सभी राउटर राउटर आंसर कर रहे हो, I don't know आप सभी राउटर क्यों इसका आंसर कर रहे हो। इसका सही आंसर तो स्विच है। अरे क्यों है सर स्विच? भाई एक छुटकू सा एक वर्ड पढ़ना था, एक ही वर्ड पढ़ने के साथ साथ सारे आंसर आराम से आ रहे हैं इसके अंदर। और वो क्या वर्ड है सर, ध्यान से अगर देखने की कोशिश करो तो वो लाइन है ये रही, कनेक्टिंग मल्टीपल कंप्यूटर, बस बात खत्म, और कुछ पढ़ना ही नहीं है। बहुत सारे कंप्यूटर को जोड़ना हो तो क्या चाहिए मुझे? तो मुझे दो ही तो डिवाइस चाहिए। एक तो मुझे चाहिए यहाँ पे क्या, स्विच चाहिए होता है, और एक मुझे चाहिए होता है क्या, एक स्विच के साथ साथ मुझे चाहिए होता है हब चाहिए होता है, ठीक है, ये चाहिए होता है मुझे, बस बात ही खत्म। हाँ, एक ही लाइन याद करना है क्या, कि स्विच और हब, बस दो ही चाहिए मुझे। कोई भी कंप्यूटर को जोड़ना, जब मल्टीपल कंप्यूटर की बात आती है ना कनेक्ट करने की, तो स्विच या हब ये दो डिवाइस आपके पास में आते हैं। अब फिर बात आती है थोड़ी सी समझने वाली आगे, कनेक्टिंग मल्टीपल डिवाइस। वैसे इस ऑप्शन में हब दे ही नहीं रखा था तो ज्यादा कंफ्यूजन थी ही नहीं, तुरंत आँख बंद करके आंसर स्विच लगा सकते थे, पर फिर भी स्मार्टली काम करना है, अप्रोच सही होनी चाहिए, गलत कभी सवाल होना नहीं चाहिए। उस एवेज में क्या काम कर सकते हैं, उसके लिए आप सोच सकते हैं कि हब जो है ना भैया, ये वाला डिवाइस आपके पास में आ रहा है, डम डिवाइस आ रहा है, और ये स्विच जो आ रहा है ना आपका, ये कैसा डिवाइस आ रहा है, ये आपका डिवाइस आ रहा है इंटेलिजेंट डिवाइस आ रहा है, इंटेलिजेंट है ये वाला आपका, ठीक है ना, ये समझदार डिवाइस है। हाँ, यहां से आप आंसर कर सकते थे थोड़ा और, क्योंकि इसने कहा कुछ ऐसा ही है कि फिल्टर नेटवर्क ट्रैफिक, नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर करता है। जैसे मैंने कहा नहीं कि आपको वैसे तो आ, हर जगह ही इंटरनेट है, लेकिन जो रिचार्ज करवाता है उसी का ही इंटरनेट चलता है, बस कुछ ऐसा ही समझ लीजिएगा आप लोग। तो फिल्टरिंग करने का काम जो है ना वो स्विच कर सकता है आपका। अच्छा, यहाँ कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, ये डिवाइस है सारे के सारे, और ये सारे के सारे डिवाइस जो है ना आपके आपको मिलेंगे कहाँ पे, ये आपको हार्डवेयर लेयर के अंदर ही मिलेंगे सारे के सारे, ठीक है ना। होते सारे डिवाइस एक्चुअली हार्डवेयर से ही है लेना देना, एक को छोड़ के, गेटवे को छोड़ के वो सब में ही काम करता है वैसे तो। राउटर कहाँ पे मिलेगा आपको? राउटर आपको मिलेगा नेटवर्क के अंदर, जो आप बता रहे थे बार बार राउटर। और राउटर आप एक्चुअली जो है ना काम क्या करता है, ये तो आपको पाथ डिसाइड करके बताता है, ये तो आपको रास्ता बताता है कि किधर से जाना चाहिए, कैसे होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमारे पास में क्या रहता है, तो राउटर रहता है हमारे पास में आंसर। अगर मैं गेटवे की बात करता हूं तो गेटवे क्या है, गेटवे आपका ओएसआई के सातों लेयर पे काम करता है। ओएसआई के सातों लेयर पे जो, जो है ना आपकी सेवन लेयर है, उन सेवन की सेवन लेयर्स के ऊपर काम करता है ये वाला आपका। स्विच क्या होता है आपका, स्विच की अगर बात की जाए हमारे पास में तो स्विच तो अभी आंसर आ ही गया। रिपीटर, रिपीटर क्या करता है कि एक एंड है ए और एक एंड है बी, ए और बी एंड के बीच में जब डेटा ट्रांसफर हो रहा है ना आपका, तो इस डेटा ट्रांसफरिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो सकता है बीच आते आते डेटा लॉस हो जाए, होनी पॉसिबिलिटी है, कई बार हो भी सकता है इतनी लंबी डिस्टेंस पे, तो इसको दोबारा रीजनरेट करके सिग्नल को भेजा जाता है, फिर से रीजनरेट करके भेजा जाता है। तो रिपीटर तो कुछ ऐसे काम किया करता है आपका। और ये होता कहाँ पे है, ये आपको देखने को मिलता है फिजिकल लेयर के अंदर देखने को मिलता है, फिजिकल लेयर के अंदर। अच्छा पता है फिजिकल लेयर के अंदर ना एक बहुत इंपॉर्टेंट मोड ऑफ कम्युनिकेशन होता है वहां पे, ठीक है ना। Mode of communication, mode of communication जो है ना आपसे पूछ लिया जाए कहाँ पे होता है, तो मोड ऑफ कम्युनिकेशन भी आपको मिलेगा कहाँ पे, फिजिकल लेयर के अंदर ही मिलेगा। मोड ऑफ कम्युनिकेशन में तीन चीजें आपको अक्सर दिखाई देती है, ठीक है। तीन चीजों में से पहली चीज आपके पास में क्या है मोड ऑफ कम्युनिकेशन में, तो सबसे पहला आता है आपका सिंप्लेक्स आता है, ठीक है ना, सिंप्लेक्स आता है, ठीक है, सिंप्लेक्स है। दूसरा सिंप्लेक्स का मतलब क्या होता है, सिंप्लेक्स का मतलब होता है वन वे कम्युनिकेशन, ठीक है ना, one way communication, one way communication, ठीक है ना, एक दिशा का कम्युनिकेशन होता है इसके अंदर। अच्छा, इसके अंदर होता है एक ट्रांसमीटर, एक होता है रिसीवर होता है। ट्रांसमीटर ने कुछ कह दिया, रिसीवर ने सुन लिया, रिसीवर ने कुछ कहा नहीं, कुछ कह ही नहीं सकता, बस यही इसकी खास बात है। ओनली वन साइड कम्युनिकेशन जो है ना यहाँ पे हो सकता है, वो तो चलो बात ठीक है, लेकिन यहाँ पे टू साइड कम्युनिकेशन जो है ना वो नहीं होता है, मतलब सिंगल साइड कम्युनिकेशन होता है, वन वे कम्युनिकेशन होता है यहाँ पे आपके पास में, ठीक है।
सो ये पॉइंट भी आपको याद रखने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो हमारे पास में इसके एग्जाम्पल भी पता होने चाहिए हमें यहाँ पे, ठीक है ना। इसके एग्जाम्पल हमें पता होने चाहिए। इसका एग्जाम्पल है हमारे पास में टीवी है, इसका एग्जाम्पल हमारे पास में जो है ना वो रेडियो है। टीवी रेडियो के अलावा हमारे पास एग्जाम्पल कौन से हो सकते हैं, इसके इनपुट डिवाइस हो सकते हैं हमारे एग्जाम्पल इसके, हमारे आउटपुट भी डिवाइस हो सकते हैं। ये सारे इसके एग्जाम्पल रहते हैं आपके, जो वन वे कम्युनिकेट में काम करवाते हैं। इसको भी बात आपको यहाँ से याद करना है डियर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास में जो है ना, अगर हम बात करते हैं दूसरे दो नंबर पे आता है हमारे पास में हाफ, ठीक है ना, हाफ डुप्लेक्स। हाफ डुप्लेक्स की बात करते हो आप लोग। हाफ डुप्लेक्स जो होता है ना, इसके अंदर क्या है कि टू वे कम्युनिकेशन होता है, two way communication, two way communication होता है, but at a time only one, but at a time only one, पर एक समय में एक ही होता है। इसका एक एग्जाम्पल बेहतरीन है आपका, और वो एग्जाम्पल क्या है आपका, वॉकी टॉकी, ठीक है ना, वॉकी टॉकी जो पुलिस वाले यूज किया करते हैं, आर्मी वाले यूज किया करते हैं, वो सारे आपके जो है ना वॉकी टॉकी है डियर, ठीक है ना। तो ये भी याद कर लीजिएगा आप लोग। यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस है आपका, ठीक है ना। तो ये यूनिवर्सल हो गया, डेटा दोनों साइड से आता जाता है, फुल के अंदर काम कर रहा होता है बेटा आपका ये, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया, हाँ जी, ओवर वाला पूरी बात कही फिर ओवर, फिर पूरी बात कही फिर ओवर, ठीक है, ये हो गया। तीसरा आपके पास में आता है कौन सा, फुल वे, फुल, ठीक है ना, फुल डुप्लेक्स आता है, फुल डुप्लेक्स। और फुल डुप्लेक्स के अंदर क्या होता है, इसके अंदर होता है आपका two way communication, two way communication है, टू वे कम्युनिकेशन है आपका। और टू वे कम्युनिकेशन के अंदर क्या रहेगा हमारा कि बोथ साइड हो सकता है at a time, both side at a time, at a time आप डेटा ले सकते हो और दे भी सकते हो, दोनों काम कर सकते हो, एक ही समय पे काम कर सकते हो ये वाला काम आप, ठीक है ना। तो यही क्या है आपका फुल डुप्लेक्स रहता है। मोबाइल फोन, स्मार्टफोन जो है ना इसका बेहतरीन एग्जाम्पल है। तो ये तीनों के तीनों मोड ऑफ कम्युनिकेशन है, ध्यान रखिएगा। और मोड ऑफ कम्युनिकेशन किसके पार्ट होते हैं, सिंप्लेक्स के, हाफ डुप्लेक्स के और फुल डुप्लेक्स के, ये तीनों मैंने आपको बता दिए हैं यहाँ पे। समझ में आ गई बात आप लोगों को, ठीक है ना। आदिल यूसुफ डर क्या लिख रहा है भैया, ये दिल वगैरह ठीक, तो समझ में आ गया आगे क्या लिखा है, <coughs> सॉरी <coughs> करिए। चलिए सर जी, समझ में आ गया ये वाला, ठीक है ना। वॉइस कम आ रही है, जागृति शर्मा कह रही है वॉइस कम आ रही है। एक बार मुझे एक बार बताइए सारे, क्या मेरी आवाज़ कम आ रही है? तो मैं इस माइक का थोड़ा गेन और बढ़ा लेता हूँ। हम्म, बताइए भाई बच्चा, सभी लोग बताइए, अगर वॉइस ठीक है तो ठीक है, अदरवाइज मैं यस सर वॉइस ओके है। नो सर ठीक है, वॉइस ओके है सर, कल से थोड़ी कम है। चलिए एक क्वेश्चन का आंसर करिए, मैं तब तक थोड़ा इसका गेन बढ़ाता हूँ माइक का। Which of the following is not LibreOffice software suite program? LibreOffice software suite program इनमें से नहीं है, ये बताइएगा आप लोग। बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का ठीक आंसर क्या रहेगा आपका। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर जो है ना वो क्या रहेगा बताइएगा। इम्प्रेस, और एक बार वॉइस भी बताइएगा। एक से मैंने 5.90 गेन कर लिया, नो आइडिया। ठीक है चलो, इस सवाल का ठीक आंसर है आपका लिब्रे ऑफिस एक्सेल नहीं होता है, ठीक है ना। राइटर होता है, कैल्क होता है और इम्प्रेस होता है, ये तीनों होते हैं आपके, ठीक है ना। तो यही सवाल का ठीक आंसर रहेगा, बी वाला ऑप्शन सही रहेगा, ठीक है। Which among the following is not a magnetic storage, इनमें से कौन सा मैग्नेटिक स्टोरेज, ठीक है ना, मैग्नेटिक स्टोरेज जो है ना इनके अंदर कौन सा आपका नहीं है ये बताओ। विंचेस्टर डिस्क है या फ्लॉपी डिस्क है या मेमोरी कार्ड है, मैग्नेटिक टेप है इसके अंदर। तो इसके, इसके लिए आंसर बताइएगा क्या रहिएगा आप लोग। और गेन बढ़ाना है थोड़ा या ठीक है ये बता दो मुझे। माइक के अंदर क्या होता है, वॉइस का क्या एक रहता है, इसमें कई सारे ऑप्शंस होते हैं, वैसे ये आपके लिए जानने के लिए जरूरी है तो करके नाम बता रहा हूं मैं आपको। ये एक वर्ड होता है यहाँ पे आपका गेन, ठीक है ना, सॉरी एक वर्ड होता है गेन, ठीक है, और एक वर्ड होता है थ्रेशोल्ड भी होता है आपका। गेन में क्या होता है कि इस तरीके से एक ऐसा इसमें एक ऑप्शन रहता है, अगर आप उसको बढ़ाते जाएंगे तो वॉइस बढ़ती जाएगी, लेकिन ऐसा भी नहीं सर इसका मतलब गेन फुल कर दो तो बहुत ज़्यादा गेन फुल करने पे पता क्या होता है, कई बार तुमने देखा होगा माइक के अंदर वो सीटियाँ सी बजती है, टू इस टाइप से सीटियाँ सी बजने लग जाती है ना, कई बार स्पीकर वगैरह रहते हैं, कहीं पे कोई प्रोग्राम वगैरह हो रहा होता है तो वहाँ पे ऐसे एकदम से जोर से चिल्लाने से लग जाते हैं ना सीटियाँ से टू ऐसे वैसे होने लग जाता है अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो। फिलहाल के लिए मैंने गेन को बढ़ा के 5.90 डीबी कर रखा है, डीबी का मतलब है डेसिबल। इससे पहले अभी जो आप कह रहे थे वो था 1.90 था, तो अभी मैंने लगभग तीन चार डीबी गेन बढ़ाया है। अगर और जरूरत पड़ रही है तो बता भी सकते हो आप। चलिए सवाल का जो ठीक आंसर आपने मुझे दिया है वो क्या है, मेमोरी कार्ड इसका ठीक आंसर किसी ने दिया है, सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर रहेगा आपका यहाँ पे, ठीक है। अच्छा सर ये है क्या, थोड़ा सा बताते हैं इसके बाद में यहाँ पे, ठीक है ना।
हम्म, तो बताते हैं हम लोग इसके अंदर क्या है। अभी साउंड में प्रॉब्लम है क्या? मेमोरी कार्ड, अच्छा बाकी क्या है सारे के सारे, बाकी आपके जो है ना एक डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है, ध्यान रखिएगा। बाकी सारे क्या है आपके, बाकी सारे के सारे आपके डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है, ठीक है ना। बाकी सभी के सभी जो है ना डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी के पार्ट में आते हैं। डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी का एक पार्ट है आपका, एक तो होता है कौन सा, ऑप्टिकल मेमोरी है, ठीक है ना। एक तो आपके पास में यहाँ पे ऑप्टिकल डिस्क है, इस ऑप्टिकल डिस्क में तो सीडी डीवीडी वगैरह सब कुछ आ गया है आपका, ठीक है ना। तो इसके अंदर तो क्या आ जाता है आपका, सीडी आता है, डीवीडी आता है, बीडी आता है और एचवीडी आता है, ये सब कुछ आता है ऑप्टिकल में। इन्होंने ऑप्टिकल नहीं पूछा है, इन्होंने इन्होंने पूछा क्या है आप लोगों से, इन्होंने आपसे पूछा ये है कि आप बताइएगा मैग्नेटिक। तो आप लोग मैग्नेटिक के बारे में बात करिएगा। फिर मैग्नेटिक, मैग्नेटिक के अंदर आप सबको पता है हार्ड डिस्क आती है जिसको विंचेस्टर डिस्क कहते हैं, फ्लॉपी भी आती है। मैग्नेटिक के अंदर वैसे ये सिक्वेंशियल का पार्ट है, फिर है तो ये मैग्नेटिक ही, नाम भी मैग्नेटिक लिख रखा है। तो ये किसमें आता है सर? ये आता है आपका फ्लैश मेमोरी के अंदर, ठीक है ना। ये किसके अंदर आता है आपका, ये आता है किसके अंदर आपका, फ्लैश मेमोरी के अंदर। और इस फ्लैश मेमोरी के अंदर आपने देखा होगा कि इसके अंदर एक तो आपकी आती है पेन ड्राइव आती है, ठीक है ना। पेन ड्राइव जो है ना वो इसी का ही पार्ट है। इसके अलावा आपके पास में ये मेमोरी कार्ड हो गया है, या मेमोरी चिप भी कह सकते हो इसको आप लोग। मेमोरी कार्ड वगैरह जो है ना वो भी किसका पार्ट है, वो भी आपका इसी का ही पार्ट है, ठीक है ना, ठीक है। चलिए सर ये तो हो गया हमारे पास में यहाँ पे, ठीक है। चलिए सर सी वाला ऑप्शन जो है ना हमारे पास में यहाँ पे ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है कि which among the following type of computer is also known as notebook. इनमें से किसको आप लोग नोटबुक कंप्यूटर भी कहा करते हैं, ये बताइएगा। अभी तक है इस उसका कोई डेट है नहीं, हो सकता है कि जुलाई तक कोई देखने को मिले। Which among the following type of computer is also known as notebook. Notebook किसको कहते हैं हम लोग? हम्म, अच्छा, सबका आंसर लैपटॉप है, सबका आंसर लैपटॉप है। इस सवाल का आंसर जो है ना आपका लैपटॉप कैसे हो सकता है देखिएगा। वैसे तो लैपटॉप टाइप का कंप्यूटर कोई होता नहीं है, मुझसे बाय मिस्टेक इसमें आंसर किए में लैपटॉप लगा मिलेगा, लेकिन इसका ठीक आंसर बता देता हूं मैं, माइक्रो कंप्यूटर है तुम्हें, ठीक है ना। आंसर की के अंदर तो ये वाला चमकेगा, ठीक है ना, लेकिन ये आंसर है नहीं, बता देता हूं मैं तुम्हें। इसका ठीक जो आंसर है ना वो माइक्रो कंप्यूटर है। लैपटॉप टाइप का कंप्यूटर कोई मैंने आपको टाइप पे बताया है क्या? होता ही नहीं है, टाइप ही नहीं होता ये तो।
इसका आंसर ही माइक्रो है आपका। आपने बेस्ड ऑन साइज पढ़ा होगा, ठीक है ना। बेस्ड ऑन साइज में आपने कौन कौन से कंप्यूटर पढ़े होंगे? बेस्ड ऑन साइज में आपने एक तो कंप्यूटर पढ़ा होगा जिसका नाम क्या है आपका, एम्बेडेड कंप्यूटर पढ़ा होगा। एम्बेडेड कंप्यूटर में मैंने आपको बताया होगा कि इसमें एक ही यूनिट काम होता है। कोई ऐसा कंप्यूटर जिसके अंदर सिंगल यूनिट वर्क होता हो उसको आप लोग एम्बेडेड कंप्यूटर का नाम देते हैं। सिम सिंगल, ठीक है ना, तो ये भी याद कर लेना डियर, ठीक है ना, ठीक है, तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। सबके ठीक आ रही है आवाज, अकेले एक तुम्हारे को छोड़ के, ठीक है ना। कि एम्बेडेड का मतलब है एम्बेडेड इसमें सिंगल यूनिट काम होता हो। वॉशिंग मशीन जिसका एग्जांपल ले सकते हो आप लोग, वॉशिंग मशीन के अलावा जो है ना आप माइक्रोवेव ओवन इसका एग्जांपल ले सकते हो, ये आपके रहते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे पास में इसके बाद दूसरा जो कंप्यूटर है वो आता है कौन सा, माइक्रो कंप्यूटर आता है, ठीक है ना, माइक्रो कंप्यूटर आता है, ये भी बात याद रखना। अच्छा सर, माइक्रो कंप्यूटर के अंदर एग्जाम्पल क्या है? एक तो इसके अंदर एग्जाम्पल आता है इसका कौन सा, डेस्कटॉप आता है। डेस्कटॉप का मतलब क्या होता है? डेस्क का मतलब होता है मेज होता है, मेज के ऊपर रखा हुआ कंप्यूटर, ठीक है ना। एक डेस्क है, उसके ऊपर कंप्यूटर है, प्रिंटर अलग है, माउस अलग है, कीबोर्ड अलग है, सीपीयू अलग है, स्पीकर अलग है, ये सब कुछ अलग अलग पड़ा है। इसी को आप लोग डेस्कटॉप कहा करते हो। इसके सबसे बड़े डिसएडवांटेजेस ये है कि ये पोर्टेबल नहीं है, आप इसको एक जगह से दूसरी जगह तक लेके नहीं जा सकते, ये पोर्टेबल वाला फंक्शन इसके अंदर नहीं लगता है। तो एक तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेजेस इसके अंदर आता है। राधे राधे प्रीति, ठीक है ना, आइए बेटा स्वागत है, आ गई आपको क्लास की याद आज। हाँ, एक तो सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेजेस यही है कि इसके अंदर आप लोग जो है ना पोर्टेबल नहीं है ये। दूसरा डिसएडवांटेजेस क्या है कि इसके अंदर कोई बैटरी वगैरह नहीं लगी हुई है। तीसरा डिसएडवांटेजेस है कि ये आपका एक रूम के अंदर पर्टिकुलर स्पेस को घेर रहा है ये, ठीक है ना। तो इतने सारे इसके अंदर डिसएडवांटेजेस है। हमें चाहिए था ऐसा कंप्यूटर जो पोर्टेबल हो, ठीक है ना, जो कहीं पे भी इधर से उधर हम लेके जा सकते हो। तो हम लोग लेके आए भैया कौन सा, हम लेके आए थे लैपटॉप, लेके आए थे लैपटॉप, ठीक है ना, लैप जो स्क्रीन आप घुमा सकते हो वो लैप लेके आए थे। अब लैपटॉप क्या होता है सर जी? देखो लैपटॉप बहुत ही सिंपल सी चीज है आपके पास में, ठीक है ना, जिसके अंदर सब चीज, मतलब जो काम आपका डेस्कटॉप करता था ना वो एज इट इज सारे के सारे काम ये लैपटॉप आपका कर सकता है, ठीक है ना। इस भाई साहब के अंदर आपके पास में जो है ना इस टाइप से स्पीकर अगर देखा जाए तो वो भी मिल जाएंगे, इसके अंदर पोर्ट एचडीएमआई मिल जाएंगे, इसके अंदर आपके यूएसबी पोर्ट मिल जाएंगे, माइक मिल जाएंगे, कार्ड स्लॉट्स मिल जाएंगे। अच्छा कंप्यूटर के अंदर तो सीडी डीवीडी भी चला करती है, तो कंप्यूटर में सीडी डीवीडी चलती है तो सीडी डीवीडी भी इसमें चल जाएगी, यूएसबी वगैरह।
सब कुछ है। स्क्रीन की बात करते हैं तो स्क्रीन इसके अंदर भी अवेलेबल है, इसके अंदर टच पैड की बात करते हैं तो टच पैड भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा, लेफ्ट क्लिक राइट क्लिक ये सब कुछ मिल जाएगा, कीबोर्ड मिल जाएगा, बैटरी मिल जाएगी। और कहीं मर्जी इसको पोर्टेबल तरीके से आप लोग लेके जाओ लेके आओ, कोई दिक्कत नहीं है, बेस्ट था अपने आप में। पहली बार एप्सन कंपनी के थ्रू आपको लैपटॉप देखने को मिल गए थे, ठीक है ना। लेकिन बहुत अच्छे लैपटॉप ने मतलब यूं समझो कि डेस्कटॉप को रिप्लेस किया ही था। लेकिन एक बात है, आज भी वो बात कहीं ना कहीं लागू होती है कि जो डेस्कटॉप की पावर है ना, वो डेस्कटॉप की ही है। कहीं ना कहीं लैपटॉप के पास में थोड़ा हीटिंग इशू का एक रहता ही है अपने आप में, और एक मतलब बहुत सारे हैवी लोड्स जो रहते हैं। हालांकि आजकल खैर स्मार्ट आ चुके हैं, लेकिन फिर भी कहने का मतलब ये है तो डेस्कटॉप और लैपटॉप मतलब एक क्रांतिकारी चीज ही है कहिएगा आप लोग। भाई पहली बार जब इसे जिसने भी इसको देखा होगा तो बिल्कुल अचंभा किया होगा कि स्पीकर भी आ गया है, माउस भी आ गया, कीबोर्ड भी आ गया, टच पैड भी आ गया, सीडी डीवीडी सब कुछ आ गया। लेकिन वक्त के साथ साथ जब इसको आप ट्रैवलिंग का यूज करते हो तो बहुत मतलब एक बल्की सा डिवाइस है, भारी सा थोड़ा महसूस होता है हमें ये। आप इसे मतलब रेगुलरली कहीं पे अगर ट्रैवल वगैरह करते हैं तो थोड़ा महसूस तो देखो होगा, ठीक है ना, भारी तो है ही ये। तो हम लोगों ने क्या किया कि लैपटॉप से कुछ चीजें निकालने की कोशिश की। जस्ट लाइक हमें जरूरत क्या नहीं थी, हमें सीडी डीवीडी की जरूरत नहीं है, अरसा हो गया आपने इसको यूज किए हुए, इस करके उसको आप स्किप कर दीजिएगा, निकाल दीजिएगा। और हम लोग एक, एक पार्ट और ले आए और उसका नाम हमने क्या रख दिया, नोटबुक रख दिया, नोटबुक। ये बिल्कुल स्मार्ट और हैंडी डिवाइस हो गया, ठीक है ना, एकदम स्मार्ट डिवाइस हो गया, हल्का हो गया, हैंडी डिवाइस हो गया, जिसको आप लोग इजीली जो है ना अपने हाथ में पकड़ सकते हैं और कहीं पे भी आप लोग लेके आ जा सकते हैं। दैट इज नोटबुक. ये नोटबुक का काम कर रहा है आपका, ठीक है ना। एक तो पतला बहुत है, स्मार्ट है, हैंडी है, उसको दो हाथों में पकड़ रहा था मैं, इसको तो एक हाथ में पकड़े बैठा हूं। सारे काम ये भी कर रहा है जो काम वो कर रहा था, ठीक है ना। स्क्रीन इसमें भी अवेलेबल है, इसमें भी टच पैड है, इसमें भी कीबोर्ड है, ठीक है ना। बाकी आप समझ ही रहे हो क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ठीक है ना। तो थोड़ा फर्क पड़ गया, थोड़ा सा ईजी हो गया, हैंडी डिवाइस हो गया। तो ठीक है सर, नोटबुक तक तो बात मेरी चल पड़ी, नोटबुक ठीक है मेरे पास में रह गया। अब मुझे थोड़ा और स्मार्टी डिवाइस चाहिए था, और स्मार्टी डिवाइस चाहिए था मुझे, और और क्या स्मार्टी डिवाइस चाहिए मुझे, इसके बाद मेरे पास में आया नेटबुक आया, नेटबुक। अब नेटबुक तो देखो मेरे पास में है नहीं, वरना दिखाता तुम्हें मैं। नेटबुक का मतलब क्या है, आप स्क्रीन अलग कर पा रहे हैं, कीबोर्ड अलग कर पा रहे हैं, और स्मार्ट और बढ़िया डिवाइस आ गया है, ठीक है ना। और स्मार्ट और अच्छा डिवाइस आ गया है ये वाला, और 360 वाले भी डिवाइस इसके अंदर जो है ना इंक्लूड हो चुके हैं आपके, ठीक है ना। तो ये भी बात हुई। और हम लोग छोटा चाहते थे तो और छोटा डिवाइस चाहिए था हमें, तो हम लोग लेके आए थे टैब।
टैब, टैब या टैबलेट्स कहिएगा आप लोग, बहुत ज़रूरी, बहुत इंटरेस्टिंग, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आया निकल के। लेकिन फिर भी हमें और छोटा चाहिए था, ठीक है ना। तो हम लोगों ने क्या किया, हमने पीडीए लाए, पीडीए। नाउ पीडीए क्या होता है सर? पीडीए का मतलब होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। ये एप्पल कंपनी ने एक न्यूटन नाम का पीडीए जो है ना वो बनाया था एंड बहुत फेमस भी हुआ है नो डाउट ये पीडीए, ठीक है ना। तो ये भी इंपॉर्टेंट। अच्छा सर ठीक है, एप्पल कंपनी ने पीडीए बनाया, न्यूटन नाम का पीडीए। पीडीए का मतलब जो आपके ब्लैकबेरी वाले फोन थे ना, तकरीबन तकरीबन वैसा कहिएगा आप लोग। टच स्क्रीन अलग है, कीबोर्ड अलग है, मतलब इस टाइप से दोनों चीजें इसके अंदर आ गई आपकी। हम और छोटा चाहते थे, ठीक है, तो हमारे पास में आ गया क्या, स्मार्टफोन आ गया सरकार, ठीक है ना, स्मार्टफोन आ गया। और now what is smartphone? Smartphone जिसके अंदर आपके सारे फीचर अवेलेबल होते हैं, ये ये सारे के सारे माइक्रो कंप्यूटर है। तो दैट्स वाई क्या है कि which among the following type of computer is also known as notebook. Notebook आप किसको कहते हो? नोटबुक के अंदर आपका जो ना माइक्रो कंप्यूटर के ही पार्ट है ये। लैपटॉप कंप्यूटर होता है सही है, पर टाइप कुछ नहीं होता है, टाइप तो माइक्रो कंप्यूटर के अंदर है आपका। हाँ, लैपटॉप के बाद में मतलब दिखने में नोटबुक लैपटॉप जैसा ये कुछ अलग थोड़ा ना आपका यहाँ पे, ठीक है ना। Personal digital assistant, personal digital assistant जो है ना ये आया था आपका ये, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन कौन सा आ रहा है और फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे आप लोग मूव कर रहे हैं, तो इस क्वेश्चन को पढ़िएगा ठीक क्या है कि blanks is the bit rate of available और consumed information capacity expressed typically in the metric multiple of bits per second. अच्छा, आपके मास्टर जी कितने गजब के हैं, देखो क्वेश्चन इंग्लिश में, दूसरा इंग्लिश में, हिंदी में करना चाहिए था, लेकिन क्या इंग्लिश में ही बस कलर पीला कर दिया, <laughs> ठीक है। चलिए इसका एक ऑप्शन शायद विजिबल नहीं होगा, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे लिख देता हूँ, बैंडविड्थ है फोर्थ ऑप्शन में, ठीक है ना। बैंडविड्थ, फ्रीक्वेंसी, प्रोटोकॉल्स और स्पीड, ये ऑप्शन दे रखे हैं आपके। जवाब दीजिएगा पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, ठीक है। आपने अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है ना तो कर दीजिएगा, देर किस बात की, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा आप लोग, और शेयर नहीं किया है तो शेयर कर देना इस चैनल को आप लोग, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ही दीजिएगा भाई। हम्म, हम्म। जी, इस क्वेश्चन का जो ठीक आंसर है ना वो बैंडविड्थ है आपका, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का जो ठीक आंसर है आपका वो क्या है, बैंडविड्थ दे रखा है आपका, बैंडविड्थ। बैंडविड्थ जो है ना इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का ठीक आंसर है। सर बैंडविड्थ इस क्वेश्चन का ठीक आंसर है तो सही बात समझ में आती है। बैंडविड्थ का मतलब क्या है भाई, जैसे आपका नेट चला रहे हो आप लोग, दो जीबी पर सेकंड का ऐसे नेट चला रहे हो, तीन जीबी पर सेकंड का नेट चला रहे हो आप लोग, ठीक है ना। तो नेट चला रहे हो आप लोग तो, तो वो बैंडविड्थ ही तो है ना। दिए गए समय में कोई डेटा आप ट्रांसफर किए जा रहे हो तो that is rate of transfer data कह सकते हो आप लोग, वही बैंडविड्थ है आपके पास में यहाँ पे। तो ये बिट रेट समझते ही आप आंसर कर सकते थे, मतलब ये टुकड़े ही होते हैं जहां से डेटा आप लोग समझ सकते हो। Bandwidth capacity of data transfer. Radhe Radhe dear.
भोपाल, बारिश और बाइक, वाह, ट्रिपल बी हो गया, सही है भैया, बहुत बढ़िया। चलो अगला सवाल बताओ मुझे। Hold address of the active memory location. Active memory location का एड्रेस जो है ना इनमें से कौन होल्ड करता है, बताओ सरकार। एक्टिव मेमोरी लोकेशन का एड्रेस जो है ना इनमें से कौन होल्ड करता है, बताइए। स्टैक पॉइंटर करता है, प्रोग्राम काउंटर करता है, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर करता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर करता है आपका। है तो इजी सवाल देखा जाए तो, आंसर दे दोगे तो जी। इसका ठीक आंसर आपने दिया है मेमोरी एड्रेस रजिस्टर, ठीक है ना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। अच्छा ये तो इजी था, इससे तो काम चल गया हमारा, लेकिन हम आपसे पूछे कि प्रोग्राम काउंटर क्या होता है, फिर आपका जवाब आ जाएगा क्या, फिर आपका जवाब आ जाएगा क्या कि प्रोग्राम काउंटर जो है ना ये क्या होता है। प्रोग्राम काउंटर जो है ना आपका ये एक रजिस्टर ही है। इनिशियली तो अगर आप मुझसे पूछो कि व्हाट इज प्रोग्राम काउंटर, तो, तो मेरा जवाब यही रहेगा कि प्रोग्राम काउंटर भी खुद एक क्या होता है, प्रोग्राम काउंटर भी एक आपका रजिस्टर ही होता है। इनिशियली तो मेरा जवाब यही होगा। लेकिन अगर आप मुझसे ये पूछो कि सर प्रोग्राम काउंटर खुद करता क्या है, काम क्या करता है, तो प्रोग्राम काउंटर क्या करता है कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सी आनी है, ठीक है ना, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सी आनी है इसको बताएगा प्रोग्राम काउंटर। अगली इंस्ट्रक्शन कौन सी आएगी, नेक्स्ट प्रोग्राम कौन सा एग्जीक्यूट होएगा, ये बताने के लिए आपके कंप्यूटर में, आपके प्रोसेसर के पास में एक प्रोग्राम काउंटर नाम का रजिस्टर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट एड्रेस होल्ड करता है सीपीयू का क्या काम करना है, नेक्स्ट लोकेशन, ठीक है ना। चलिए सर अगली इंस्ट्रक्शन कौन सी आएगी उसी को बताने के लिए आपका कौन बताएगा, प्रोग्राम काउंटर बताएगा। सुपर इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखना आप लोग। नेक्स्ट आपसे सवाल पूछा है कि which of the following shortcut key to use to select all cell of the current row in MS Excel 2010 worksheet. ये दोनों शॉर्टकट की आपको आती होगी, दोनों आपको याद रही होगी। अगर मैं कहूं कि यहाँ पे मुझे एमएस एक्सेल की बात करनी है, केवल रो को सिलेक्ट करना है, ठीक है ना, रो को करना है मुझे सिलेक्ट करना है, तो मेरे पास में शॉर्टकट की क्या होगी? रो को सिलेक्ट करने के लिए मेरे पास में शॉर्टकट की होगी यहाँ पे क्या, शिफ्ट दबाएंगे पहले तो हम लोग, ठीक है ना, शिफ्ट और शिफ्ट प्लस में स्पेस बार, शिफ्ट प्लस में स्पेस बार, ठीक है ना, शिफ्ट प्लस में स्पेस बार जो है ना ये आपके रो को सिलेक्ट करने की शॉर्टकट की है। अगर मैं सिलेक्ट करना चाहता हूं, क्या कॉलम को सिलेक्ट करना चाहता हूं, ठीक है ना, तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या रहेगी, उसके लिए मेरे पास रहेगी कंट्रोल प्लस में स्पेस बार, कंट्रोल प्लस में स्पेस बार रहेगा। अच्छा, जितनी दूर में एक्सेल में कुछ लिखा है मैंने, मान लेते हैं सिर्फ पूरी सीट को नहीं कह रहा, वो तो कंट्रोल ही हो जाएगा, सिर्फ लिखा हुआ डेटा उस उसको सिलेक्ट करना चाहता हूं मैं, तो क्या रहेगा, तो मेरे पास रहेगा कंट्रोल प्लस में शिफ्ट, कंट्रोल प्लस में शिफ्ट प्लस में स्पेस बार, ठीक है ना, तो उसके लिए आप लोग ये यूज कर लेते हो, ठीक है।
चलिए सर आगे जाते हैं। नेक्स्ट हमारा जो सवाल आता है वो कौन सा है? नेक्स्ट है कि blank record everything you type on your PC in order to obtain your login name, password and other sensitive information. आपका लॉगिन नाम, पासवर्ड और अन्य संवेदनशील जानकारी प्राप्त करने के लिए आपके पीसी पर आपके द्वारा टाइप की जाने वाली हर चीज के रिकॉर्ड को कौन रखता है? कौन रखता है सर रिकॉर्ड, बताइएगा डियर। बताओ। इसे बारिश में भीगना अच्छा लगता है, हमें बारिश पसंद है और बारिश में तुम, हुँ? कुछ ऐसा ही गाना तुम्हारा चल रहा है क्या आज? हमें पागल पसंद है और पागल बनते हुए तुम। जी, इस सवाल का ठीक आंसर क्या है? की लॉगर कीबोर्ड को चेक करता है। हाँ जी, बिल्कुल सही बात है आपके जवाब, इसका ठीक आंसर की लॉगर ही है, ठीक है ना, की लॉगर है। कीबोर्ड के ऊपर कुछ भी लिखोगे वो सब कुछ जो है ना आपका यहाँ पे दिखाई देगा, तो मतलब इनको दिखाई देगा। और एक्चुअली ये स्पाईवेयर होता है, मैंने शायद इसको पहले भी बताया होगा। वैसे तो इसका पार्ट किस में आएगा ये, वैसे तो इसका पार्ट आएगा मालवेयर के अंदर आएगा ये मालवेयर। और मालवेयर के अंदर आपको जो देखने को मिलता है ना, वो क्या देखने को मिलता है, एक स्पाईवेयर देखने को मिलता है, स्पाईवेयर। और ये स्पाईवेयर होता है आपका जिसके अंदर आप लोग देखा करते हो की लॉगर होता है, की लॉगर। की लॉगर मतलब आपकी कीबोर्ड की सारी एक्टिविटीज को देख लेता है, जान लेता है, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर एक और भी तो होता है, वो कौन सा होता है आपके पास में, स्पूफिंग होता है, स्पूफिंग, स्पूफिंग, सॉरी लिख दिया मैंने, स्पूफिंग, गड़बड़ घोटाला, सुना ना कभी आपने स्पूफिंग, ठीक है ना। स्पूफिंग का मतलब सीधा सा होता है आपका गड़बड़ घोटाला, घोटाला हिंदी का मतलब ही घोटाला है, ठीक है ना, घोटाला, ठीक है ना। ऑनलाइन कीबोर्ड से सर इससे बचा नहीं बचा जा सकता, वर्चुअल कीबोर्ड हो चाहे हार्ड कीबोर्ड हो, कोई भी प्रकार का कीबोर्ड हो, की लॉगर से किसी एंगल से नहीं बचा जा सकता। आपने अपने कीबोर्ड में व्हाटएवर कुछ भी टाइप कर दिया, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन, वो सब कुछ आ जाएगा। ये क्या होता है पता है आप लोगों को? कोई बताएगा मुझे स्पूफिंग क्या होता है? आप में से कोई बताएगा स्पूफिंग क्या होता है? <coughs> वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा भैया, शेयर भी कर दीजिएगा। स्पूफिंग क्या होता है बताओ कोई तो।
नहीं पता। जब आपके पास में नहीं, जब आपके पास में कोई जॉब के लिए कॉल आता है ना, जॉब के लिए कॉल आता है आपके पास में कि ऐसा है कि आपकी जॉब लग गई है, एयरपोर्ट के अंदर जॉब लगी है, क्योंकि मेरे पास एक ऐसा आया हुआ कॉल तो करके मुझे एयरपोर्ट का एग्जांपल याद आया कि हेलो सुनील से बात हो रही है मेरी? हाँ, मैंने कहा हो रही है। अच्छा, आपकी प्रोफाइल सेलेक्ट हुई है एयरपोर्ट फ्लाइंग ऑफिसर के रूप में। मैंने कहा अच्छा, तो मुझे कब से ज्वाइन करना है? आपको दिल्ली इंदिरा गांधी एयरपोर्ट दिया जा रहा है। उनका अच्छा, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो थोड़े दिनों के लिए तो आपके ग्राउंड पे ड्यूटी रहेगी, फिर आपकी फ्लाइंग में ड्यूटी होएगी। मैंने कहा अच्छा, बहुत ही अच्छी बात है। तो आप एक इंजीनियर पहले से, और वो बीटेक एमटेक तो किया हुआ, तो इस हिसाब से कहते आप एक इंजीनियर तो हो ही। मैंने कहा हाँ ठीक है। तो ठीक है, अब आपको एक सिंपल सवालों के जवाब देने हैं, दो चार सवाल पूछ लिए, एक दो फ्लाइट एयरलाइन का नाम बता दो कंपनी का। मैंने नाम बता दिया कि हाँ भैया विस्तारा है, इंडिगो है, स्पाइस जेट है, बोइंग है। कहते हैं वाह वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एक दो एयरपोर्ट का नाम बता दो, बता दिया एयरपोर्ट का नाम। ठीक है, आपकी प्रोफाइल सेलेक्ट होगी, आप अपने डॉक्यूमेंट भेज दो और पंद्रह सौ रुपये भेज देना साथ में, डॉक्यूमेंट का चार्ज है जो कि रिफंडेबल है, जॉब के एक महीने के बाद सैलरी जब आएगी तो उसके साथ में आपका ये अटैच होके आ जाएगा। अच्छा, और ये अच्छी बात है। एक आपका राउंड और होगा, बस पैसे जमा करवा दो पहले एक बार आप, ठीक है ना। तो इस प्रकार का जो काम करते हैं ना, ये आपको बैठे बैठे आपको सपने दिखाते हैं कि अरे वाह आपका तो सिलेक्शन हो ही गया। ये कहलाता है स्पूफिंग, इसको स्पूफिंग कहा करते हैं, ठीक है ना। मैं एक्चुअली स्पूफिंग का हिस्सा बना हुआ हूँ। मैं एक बार जब अपना डिप्लोमा किया था मैंने पॉलिटेक्निक का, तो उसके अंदर ऐसा था कि मतलब उसके जस्ट बाद में जो है ना जॉब के लिए गया था मैं कहीं पे, और मुझे ऐसा था कि मतलब कहा कि आप पाँच हज़ार रुपये जमा करवाएं। अकेला मैं नहीं बना था, मैं एक मेरे दोस्त को भी ले डूबा था साथ में, दोनों मतलब पाँच पाँच हज़ार रुपये जमा करवा के आए। और कहते हैं आपको आईबीएम कंपनी के आ, अंदर जो है ना हम लोग अमेरिका भेजेंगे डायरेक्ट, ठीक है ना, अमेरिका जॉब लगवाएंगे। तो मैंने कहा बहुत ही बढ़िया बात है, ठीक है ना, निहाल करो। तो इत, इतने रुपए में अमेरिका भेजा जा रहा है और तो चाहिए ही क्या, ठीक है ना। बस उस दिन इंटरव्यू हुआ था, उसके बाद में वो गायब हो गए थे, कभी फ़ोन नहीं मिला दोबारा, और हम जा पाए तो हमें कभी वो दोबारा दिखे नहीं। वो लास्ट दिन था ज़िंदगी का। तो वो ये होता क्या चीज़ है, ये स्पूफिंग होती है आपकी ये। तो आपका नंबर ऑनलाइन उठाता है ये, कोई भी डेटा ऑनलाइन तरीके से नंबर उठाते हैं, रैंडमली आपके पास में कॉल करते हैं और आपसे जॉब का नाम लेके पैसा ऐंठते हैं, उसी को स्पूफिंग कहा करते हो आप लोग, ठीक है ना। मुझे फॉरवर्ड कर दिया करो जिसको <laughs> ठीक है। तो ये स्पूफिंग कहलाती है आपकी, इसको जरूर याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। अच्छा, मुझे तुम में से कोई और कोई बताएगा एक, ये बताओ तुम मुझे आप लोग, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ये क्या होता है? ये भी एक मालवेयर का ही पार्ट है। हाँ, ये ऑनलाइन वही तो बात है ना, ये नंबर कहाँ से निकालते हैं, नंबर की सीरीज निकालते हैं पूरी की पूरी। जैसे अभी मेरा भी कोई भी नंबर है, मैं यहाँ पे बता नहीं सकता ड्यू टू प्रोटोकॉल्स, पर मैं बता रहा हूँ कोई भी नंबर है, एक्स वाई जेड में कोई नंबर ले लेता हूँ, ठीक है ना। आ, जैसे मान लेते हैं कि ये नंबर ले लिया मैंने नाइन फोर और one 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 one, कुछ भी नंबर ले लिया मैंने, दस हो गए क्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस हो गए। अब वन आ रहा है, इसके बाद टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, सेवन आएगा, कुछ भी है। इस तरीके से क्या है, ये नंबर उठाते हैं और फिर पकड़ते हैं ये दिया, ठीक है। ये क्या है बताना आप लोग, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ये क्या होता है आपका, ये भी एक मालवेयर का पार्ट है, ठीक है ना। ये भी हिस्सा तो आपका किसमें आता है, ये आता तो हिस्सा एक मालवेयर का है, पर आप बताइएगा इसका, इसका मतलब क्या है आपका। प्रॉपर्टी इंडेक्स सुना है? <laughs> नहीं नहीं नहीं, वो इंडेक्स का नाम नहीं बता रहा, इंडेक्स के नहीं कह रहा मैं यहाँ पे। ये एक एक्चुअली मालवेयर टर्म्स है आपकी ये, या एक आ, आपके हार्मफुल टर्म्स है ये। इसका मतलब होता है कि किस कोई चीज आपने बनाई है, व्हाटएवर कोई भी आपने जो है ना टर्म बनाई है, जैसे मान लेते हैं कि कोई वीडियो मैंने बनाई, फॉर एग्जांपल ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट मेरी है, ठीक है ना, मेरा कंटेंट इसमें जा रहा है, सब कुछ मेरा है, लेकिन आप जो है ना इस वीडियो को चुरा के अपने चैनल पे पोस्ट कर दो, ठीक है ना, कॉपीराइट वाली बात है आपकी, कॉपीराइट प्ले मतलब जो है ना वो अलग कर दो, उसी को आप लोग जो है ना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के नाम से जाना करते हैं। किसी का कॉपीराइट जो है ना ब्रेक कर देना, समझिएगा आप लोग, सीधा सीधा है, यही आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहलाता है। मतलब किसी का बना हुआ वीडियो, किसी का वीडियो के अलावा कोई भी ऐसा आपका पासवर्ड है या कोई किसने कोई ऐसा खास यूनिक सॉफ्टवेयर बना रखा है अपना, लेकिन आप उस सॉफ्टवेयर को क्रैक कर लो। जैसे फॉर एग्जांपल ये क्रैक सॉफ्टवेयर आते हैं ना सारे के सारे, वो सारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का ही एक पार्ट है। अब आप साधारण सा देखो कि एक सॉफ्टवेयर है, जैसे मैंने आपको पहले भी कभी बताया होगा, वीमिक्स सॉफ्टवेयर है, ठीक है ना, वीमिक्स सॉफ्टवेयर है। अब ये सॉफ्टवेयर ओरिजिनली तो लगभग एक लाख रुपए के आसपास का आता है, विद जीएसटी तो शायद ऊपर पड़ जाएगा ये, ठीक है ना, लेकिन इसको बिल्कुल फ्री में यूज कर रहे हैं। हाँ जी, पेटेंट ट्रेडमार्क वगैरह वाले, ठीक है ना, इसको मैं बिल्कुल फ्री में यूज कर रहा हूँ। दो हज़ार अट्ठासी तक इसको यूज करूंगा मैं, दो हज़ार अट्ठासी तक इसको यूज करूंगा मैं। अब दो हज़ार अट्ठासी तक मैं यूज करूंगा, क्रैक कर लिया तो मतलब क्या है, ये किसी का बना हुआ सॉफ्टवेयर हमने क्रैक, क्रैक करके यहां तक ले आया इसको।
तो इस टाइप से समझिएगा आप लोग यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये याद रखना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है ना, ये नाम से ही लगेगा पॉजिटिव टाइप से या कुछ और रहेगा, लेकिन ये मालवेयर का भी एक हिस्सा है। ये टर्म्स है, साइबर सिक्योरिटी की टर्म में आता है एक प्रकार से। साइबर क्राइम, सॉरी सिक्योरिटी नहीं, साइबर क्राइम की टर्म है ये आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, जो किसी का कॉपीराइट ब्रेक करता है, किसी का बनाया हुआ ओरिजिनल सॉफ्टवेयर है उसको ब्रेक करता है, पर किसके थ्रू? जब भी आपने देखा होगा कोई भी सॉफ्टवेयर क्रैक किए जाते हैं ना, via with the help of virus किए जाते हैं, पैच डाले जाते हैं, आपको पता होगा ये पैच ना इसमें गाने से बजते हैं, to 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 to, ऐसे पैच होते हैं। तो ये खुद बता भी देता है सॉफ्टवेयर। जैसे मैंने कोई पैच डाला तो पैच जब भी डलेगा तो वो पहले कह देगा कि आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस काम कर रहा है, तो मुझे फायरवॉल, एंटीवायरस सब कुछ बंद करना पड़ेगा, तब जाके पैच डलेगा, उसके बाद मैं दोबारा चलाऊंगा, इंटरनेट वगैरह सब बंद करना पड़ेगा ताकि कहीं से कोई सिक्योरिटी ना मिले और मेरे सॉफ्टवेयर को तोड़ दिया जाए और उसके बाद में चला लिया जाए। तो इस टाइप से कुछ रहता है आपका ये, ठीक है ना। सर ये अकाउंट से पैसे निकाल लेते हैं, वो आते हैं ना, वो उनकी कैटेगरी कौन सी है? वो आपके टोरोजन होते हैं जनरली, ठीक है ना। आमतौर पे टोरोजन्स रहते हैं, ये दिखते कुछ और है, होते कुछ और है, आपके कॉन्फिडेंशियल डेटा को जैसे एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड, उनके पासवर्ड चुरा लेते हैं, फिर आपका अकाउंट खाली कर देते हैं। तो टोरोजन बहुत सिंपल है, क्योंकि एक तो कॉपी नहीं करता ये अपने आप को, और एक ही आता है, निगरानी पूरी रखता है बहुत ढंग से। दूसरी बात, आपको महसूस भी नहीं होता कि आपके कंप्यूटर में कुछ आ गया क्या, और कोई भी महसूस नहीं होगा और आपके अकाउंट खाली करके चला जाएगा ये। तो जनरली ये टोरोजन होते हैं आपके ये, ठीक है ना। या सलामी अटैक होते हैं, या इसके अलावा जो पैसे निकालने वाले सलामी अटैक, मैंने एक दिन पहले भी बताया था आपको सलामी अटैक, बताया हो तो अगर याद हो, सत्यवान का एग्जाम्पल लिया था मैंने, ठीक है ना। सलामी अटैक या सलामी अटैक वाले भी पैसे निकालते हैं, पर ये सलामी अटैक वाले पैसे थोड़ा कम निकालते हैं, ठीक है ना, ये इतना ज्यादा नहीं निकालते। सलामी अटैक में आपका पैसा निकलेगा एक रुपये, दो रुपये, अठन्नी, चवन्नी, इस टाइप का पैसा निकलेगा, तो आपको कोई महसूस नहीं होगा। टोरोजन वाले तो खैर एकदम झाड़ू निकाल के जाते हैं, साफ करके जाते हैं, पोचा और लगा के जाते हैं, बढ़िया फिनाइल का पोचा लगा के जाते हैं वो तो, ताकि दोबारा जगह रखो तो आप साफ तरीके से पैसा रख पाओ। ये वाले आपको बिल्कुल पता ही नहीं लगेगा, क्योंकि आपके अकाउंट से अगर मेरे हिसाब से अब अठन्नी कट जाए, खैर महसूस हो जाएगा। अब हमारे अकाउंट में तीन रुपए पड़े हैं, तीन रुपए में से अठन्नी कट जाए, ढाई रुपए रह जाएंगे, ठीक है, खैर मजाक कर रहा हूँ। पर मुद्दे की बात यह है कि मतलब अगर पचास पैसे, दस पैसे, सौ पैसे कटेंगे तो हम इग्नोर हुआ समझेंगे, ठीक है ना। सेकंड थिंग एज कि इग्नोर तब भी ना समझे हम तब हमारे पास मैसेज आए कि एक मैसेज आता है कि आपके अकाउंट से पैसा कट गया, तो भी फिर हम अलर्ट हुए। महसूस ही नहीं होता कि दस पैसे कट गए, पता कब लगा। और मेरे हिसाब से हम लोग ना पैसे का हिसाब रखते भी नहीं है, रुपए का हिसाब रखते हैं, क्योंकि पैसे में चीजें खरीदी नहीं जाती ना। भाई अकाउंट में मान लेते हैं कि पड़े हैं
सत्रह सौ रुपये पड़े हैं, सत्रह सौ दस रुपये पड़े हैं या सत्रह सौ दस पॉइंट सत्रह पैसे पड़े हैं। वो सत्रह पैसे का हिसाब नहीं है, ठीक है, सत्रह सौ दस के ऊपर फोकस है हमारा मेन, तो वहां पे ही ये अटैक करते हैं ये। इनको क्या फायदा सर, ये एक बैंक के यूजर के सारे यूजर जो है वो इस बैंक में हो सकता है कि सौ यूजर हो, हजार यूजर हो, लाख यूजर हो, सबके अकाउंट से दस दस पैसे काटेंगे। तो सोच के देखो इनके अमाउंट कितना हो जाएगा। और एक दिन नहीं काटेंगे, ये महीने में दो दो दिन, तीन दिन दिन चलाएंगे ये। यूं समझो सैलरी बांध रखी है इन्होंने अपनी, मतलब यूं समझो आपकी, आप तो जॉब करते हो, आप जॉब करते हो तो आपकी सैलरी आती है, मान लेते हैं कि महीने की पचास हजार सैलरी आती है। ये जॉब नहीं करते, ये पूरे महीने ऐश करते हैं, मजे करते हैं और सलामी अटैक लगाते हैं। ये महीने में एक दिन लगाते हैं, दो दिन लगा लेते हैं, इनकी सैलरी महीने की आ गई एक लाख रुपए तुरंत, दो लाख रुपए तुरंत, किसी को पता भी नहीं लगेगा। इस प्रकार से काम करते हैं ये। तो ये सलामी अटैक है। अब आप कहोगे सर मतलब ना छोड़ो ना ये पढ़ाना, आप बहुत प्यारे हो sir ji, so cute you are, है ना, ये बात बोल दोगे तुम। और अगली बात तुम्हारी पता क्या आएगी, सर प्लीज ये बता दो ना कैसे होता है, तो क्या रखा है इनमें क्लास में, पढ़ाई में। आप कहोगे चैनल सब्सक्राइब करना है, मैं सर जी पूरे मध्य प्रदेश में, पूरे भारत के कोने कोने घूम के चैनल सब्सक्राइब करवा दूंगा, एक बार ये सिखा दो आप, है ना। तो ये थप्पड़ दिख रहा है ना, पढ़ दो चुपचाप, आगे बढ़े, ज्यादा हवा में नहीं उड़ना। चलिए सर जी, ये सारी चीजें हो गई हैं आपके पास में। अच्छा ये क्या होता है आपका, ठीक है ना, ये क्या होता है रैंसमवेयर, ये क्या होता है रैंसमवेयर, किसको बोलते हैं रैंसमवेयर, ठीक है ना। रैंसमवेयर किसे कहते हैं हम लोग, वॉइस देखना कैसी आ रही है। रैंसमवेयर किसे कहते हैं बताना। हम्म? हाँ सिखाएंगे बेटा, जरूर सिखाएंगे प्रीति आपको। रैंसमवेयर फिरौती मांगता है। हम्म? सर, सर आगरा से कोई लीव पर आया है क्या? <laughs> हाँ हाँ लग तो रहा है, ठीक ना। किडनैप के बाद रैंसमवेयर ही है, पैसे भेज दे तभी ये देख सकते हैं, ठीक है ना। हाँ समथिंग कुछ कह सकते हो आप लोग, ठीक है ना। पर रैंसमवेयर एक्चुअली क्या है यहाँ कंप्यूटर के टर्म्स में, ये क्रिप्टो ब्लॉकर्स होता है, जो आपकी क्रिप्टो करेंसी होती है या ऑनलाइन आपके स्टेक होल्डर्स रहते हैं ना, ये उनमें सॉफ्ट जो आपका पैसा रहता है ना उन पे ब्लॉकिंग भी करता है ये, ठीक है ना। तो क्रिप्टो ब्लॉकिंग के रूप में भी इसको जाना करते हो आप लोग रैंसमवेयर को, ठीक है।
तो इसको भी जरूर याद रखना आप लोग। ये अच्छा सवाल ही अगला यही था क्या, crypto locker is a form of which of the following. अब तो तुम बड़े स्मार्ट हो सारे के सारे, ठीक है ना। रैंसमवेयर ही होता है आपका, ठीक है ना। क्रिप्टो लॉकर जो होता है ना, इसको आप लोग रैंसमवेयर के नाम से जाना करते हैं डियर आप लोग, ठीक है ना। कंप्यूटर लॉक करके ओपन करने के पैसे मांगते हैं, राइट, ये बात भी है आपकी, ठीक है ना। कंप्यूटर को लॉक का तो पता नहीं मुझे, लेकिन आईफोन के लिए तो मैंने बहुत बार सुना है ये, ठीक है ना। आईफोन का लॉक लग जाता है तो तोड़ना इतना आसान नहीं, क्योंकि आप जानते हो ना, मतलब सिक्योरिटी है एप्पल, हाँ समझ रहे हो विनोद, देख रहे हो विनोद, सिक्योरिटी का थोड़ा रहता ही है। तो उस सिक्योरिटी को जो है ना तोड़ने के लिए भी कुछ बड़े महानुभाव होते हैं, फिर उसके पैसे मांगते हैं वो अक्सर, ठीक है, तो वो चीजें रहती है। चलिए सर, एडवेयर क्या होता है बताना। एडवेयर क्या है, जो एड के साथ में मसाला डाल दिया जाएगा वो एडवेयर ही होगा आपका, ठीक है ना। स्पाईवेयर, स्पाईवेयर पता ही है आपको, जासूसी करना। थर्ड पार्टी कुकीज किसमें आती है, थर्ड पार्टी कुकीज आपकी स्पाईवेयर के अंदर ही आती है, याद रखिएगा, ठीक है ना। वॉर्म्स किसके अंदर, वॉर्म तो पता है आपको, कंप्यूटर को हैंग कर देते हैं, बहुत सारे रिक्वेस्ट आपके सीपीयू के पास में भेजते हैं, यही आपका रहेगा यहाँ पे, ठीक है ना। एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आता है, अनवांटेड पॉपअप्स रहते हैं, ठीक है जी, सही बात है, एकदम बिल्कुल सही, एकदम ओके। अगला सवाल, अगला सवाल है कि which of the following is a web browser created and developed by Microsoft. Web browser जो है ना वो क्रिएट किया है, डेवलप किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। बहुत आसान है, आपको अच्छे से पता है कि एक माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने इंटरनेट एक्सप्लोरर बनाया था बेचारे ने। अब इंटरनेट एक्सप्लोरर समय के साथ में जो है ना आउटडेटेड हो गया, चाहिए नहीं, वक्त बदल गया तो चीजें बदल गई, समझ ही रहे हो। अब क्या है कि मई 2019 के अंदर एक नया अपडेट आया, मई 2019 के अंदर जो है ना एक नया अपडेट आया। और अपडेट क्या है इसके अंदर, अपडेट ये कि इंटरनेट एक्सप्लोरर की जगह पे हम लोग ले आए क्या, एज नाम का ब्राउजर ले आए, ठीक है ना। हम लोग क्या ले आए, एज ब्राउजर ले आए। और जब हम एज ब्राउजर लेके आए हैं ना, तो एज ब्राउजर ऑफिशियल ब्राउजर हो गया है। एट प्रेजेंट में कौन से विंडो से ऑफिशियल हुआ, ये विंडो 10 जो है ना, इससे हमारे पास में ये ऑफिशियल ब्राउजर हो गया है, ये याद रखिएगा। विंडो 10 से ये ऑफिशियल ब्राउजर हो चुका है, ध्यान रखना आप लोग इस बात को, ठीक है ना। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है ना ये तो अब आउटडेटेड है, समझिएगा, और प्रेजेंट के लिए एज नाम का ब्राउजर काम कर रहा है। एज ब्राउजर का ऑफिशियल जो आपका आ, क्या कहते हैं उसको सर्च इंजन है वो कौन सा मिलता है तुम्हें, इसका ऑफिशियल सर्च इंजन आपको बिंग मिलता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। बिंग, ब्रेव भी ब्राउजर है, क्रोम भी ब्राउजर है, ओपेरा भी ब्राउजर है, ठीक है ना। इसके अलावा मोजिला फायरफॉक्स भी आपके पास ब्राउजर है। पहला मल्टीमीडिया ब्राउजर कौन सा आया था, मोज़ेक था, अगर आपको याद हो तो, ठीक है ना। और इसके अलावा आपके पास में टोर नाम का भी ब्राउजर होता है, जिसको अनियन ब्राउजर के नाम से आप लोग जाना करते हैं, ठीक है ना। अनियन ब्राउजर है, क्योंकि देखो ऐसा है कि हम लोग अगर बात करते हैं ना साइबर डेटा की बात करते, एक एक टर्म है, आप याद रखना हमेशा, ठीक है ना। एक टर्म है आपके पास में साइबर स्पेस, ठीक है ना।
साइबर स्पेस, साइबर स्पेस का मतलब पता है क्या होता है? साइबर स्पेस का मतलब होता है इंटरनेट पे उपलब्ध सारा डेटा, ठीक है ना, ऐसा समझ लो आप लोग, इंटरनेट पर उपलब्ध सारा डेटा, इंटरनेट पे उपलब्ध जो सारा डेटा है, जो जगह है, वही साइबर स्पेस कहलाता है। इसको आप कभी मत भूलिएगा, ठीक है ना। साइबर स्पेस का मतलब कोई पूछ ले आपसे कि वो सारा कुछ जो है ना आपका क्या कहलाएगा, वो सारा कुछ आपका कहलाएगा इसी से ही रिलेटेड। अच्छा, साइबर स्पेस में तीन चीजें आ जाती है आपके पास में। साइबर स्पेस में कितनी चीजें आती है? तीन। अब वो तीन चीजें कौन सी आती है, इनको दिखाते हैं। एक तो इसके अंदर आता है आपके पास में सरफेस वेब आता है, ठीक है ना। एक तो आता है सरफेस वेब। सरफेस वेब का मतलब वो इंटरनेट है जिसपे आप और हम बैठे हैं ना, उसी को ही हम लोग क्या कहेंगे, उसी को ही आप लोग सरफेस वेब कहोगे। आप और हम जिस पे बैठे हैं ना, वो आपका सरफेस वेब है। ये बहुत कम है दुनिया का, ठीक है ना, ये दुनिया का ऑलमोस्ट पाँच छह परसेंटेज ही है। इसके बाद में एक आता है डीप वेब आता है आपका, डीप वेब। अब ये डीप वेब जो होता है ना, ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड नेट होता है आपका। डीप वेब है एक पासवर्ड प्रोटेक्टेड नेट है। ये भी दुनिया में ज्यादातर यूज करते हैं लोग और हम इसी को यूज करते हैं। हम इंटरनेट के ऊपर ही मैं हूं, मैं इंटरनेट के ऊपर ही हूं इन द सेंस कि मैं अपने यूट्यूब पे आपको पढ़ा रहा हूं तो आपको इंटरनेट पे ही पढ़ा रहा हूं, बट उस यूट्यूब का एक आईडी और पासवर्ड है वो मेरे पास में है। उसके अंदर लॉगिन करना है, वीडियो को एडिट करना है, वीडियो को पोस्ट करना है, वीडियो को लाइव करना है, वो मेरे पास में है, उसके क्रेडेंशियल सारे के सारे। दैट इज डीप नेट, उसको डीप नेट कहते हैं, ठीक है ना। इंटरनेट पे ही मेरा बैंक अकाउंट है जिसको नेट बैंकिंग कहते हैं, लेकिन वो है इंटरनेट पे क्या होता है, उसको चलाने के लिए मेरे पास उसके क्रेडेंशियल्स है, पासवर्ड तो मेरे पास में है ना, उसके पासवर्ड है, आईडी है तो मेरे पास में है। इंटरनेट पे मेरा फेसबुक आईडी है, इंटरनेट पे मेरा इंस्टाग्राम है, इंटरनेट पे ही मतलब व्हाट्सएप है, व्हाटएवर जो भी चीजें है तो इंटरनेट पे ही है, लेकिन चलाने के लिए पासवर्ड चाहिएगा। कुछ ऐसे ही हम लोग जो है ना डीप वेब में जा चुके हैं। ये ऐसे तो ऑनलाइन एग्जाम होता है, ऑनलाइन एग्जाम भी इंटरनेट पे ही हो रहा है देखा जाए तो। ऐसे तो आप निकाल लो, और बहुत सारे फ्रॉड करते हैं, बहुत सारे क्या करते हैं, जहां जिस सॉफ्टवेयर से आपके कंप्यूटर में वो चल रहा होता है उस पूरे के पूरे सॉफ्टवेयर को जो है ना अपने कंप्यूटर में चला लेते हैं। तो बहुत महानुभाव होते हैं, वो सोच रहे हैं कि अच्छा हमारे पास एग्जाम है, वो तुरंत ही पूरी की पूरी स्क्रीन ही कैप्चर कर लेते हैं। तो ऐसा तुमने देखा ही होगा, फ्रॉड देखा ही होगा, पांच लाख, दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख मांगते हैं और बैठे बैठाए पेपर पास कर लेते हैं। स्क्रीन उन्हीं के पास में चल रही होती है, कंप्लीट टू कंप्लीट हैक कर लेते हैं कंप्लीट ही। तो ये खैर अलग ही लेवल के इंसान हुए, सरफेस और डीप। और तीसरे जो लेवल है ना, वो मजेदार लेवल है, डार्क वेब। आहा, ये है दुनिया गजब की।
इस दुनिया में कुछ भी हो सकता है। इस दुनिया के अंदर क्या होता है? इस दुनिया में आप भाई बहुत कुछ हो सकता है। आपको दिल किया आपका कोई सामान खरीदना है, अमेज़न पे कोई सामान आपको दिखा रहा है तीस हजार रुपये का, अरे यार ये तो बहुत महंगा है। एक काम करते हैं, चलिए डार्क वेब में जाते हैं, अनियन ब्राउजर में जाते हैं, एडिट करते हैं, तीस हजार का तीस रुपये कर लेते हैं और सामान खरीद लेते हैं। लो भैया बैठे बैठे ऐसा हो जाएगा सर? हाँ हो जाएगा, परंतु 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 ज्यादा हवा में नहीं उड़ना। यहाँ IT cell वाले पकड़ भी लेते हैं, और जब पकड़ते हैं ना तो ससुराल लेके चलते हैं वो आपको, और ससुराल में आपके साथ में पता है क्या होता है, आपको बहुत अच्छे से पता है, आपको उल्टा लटकाया जाता है और फिर सहतूत का डंडा होता है, सरसों का तेल उसके ऊपर अच्छे तरीके से लगाया होता है, फिर वाह क्या बात है, पटे से मोटर से पीटा जाता है। बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे ससुराल में बहुत सारी सेवा की जाती है। तो फिर IT cell वाले ऐसा ही करेंगे और तो क्या करेंगे। पर हाँ, ना पकड़े गए तब तक तो करो आनंद, लो आनंद, लो जिंदगी के आनंद। डार्क वेब है इसके अंदर बैठे बैठे आपका अकाउंट भी चोरी कर सकते हैं, कहीं पे भी किसी की भी कुछ भी इंफॉर्मेशन। खैर इसकी लत बड़ी बेकार है, इसकी लत में पड़ना ही नहीं चाहिए वैसे तो, ठीक है ना। कब आप लोग इससे बहुत सारा कुछ उड़ा दोगे आपको पता भी नहीं लगेगा, घर के घर खाली हो जाते हैं। छोटे छोटे बच्चे होते हैं स्कूल वाले, कोविड के दौरान अपने माँ बाप का बहुत सत्यानाश किया है, ठीक है ना। एक के बैंक के अकाउंट में नौ लाख रुपए थे, ठीक है ना, और उस बच्चे ने इसी के चक्कर में नौ के नौ लाख साफ कर दिए, ठीक है ना। कईयों ने गेम के चक्कर में पैसे खराब किए, कईयों ने इन चक्करों में पैसे खराब कर दिए। तो इनसे खैर थोड़ा बच के रहना चाहिए। मतलब बुरी चीजें अट्रैक्ट बहुत जल्दी करती है, लेकिन बुरी चीजों का परिणाम तो खैर पता ही है आपको क्या रहेगा, समझ रहे हो। चलिए सर जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका सवाल क्या आता है कि in M S Word 365 control plus में E is the keyboard shortcut. चार शॉर्टकट की है, एकदम सिंपली आप समझ सकते हो। आपको अलाइनमेंट शॉर्टकट की बता रहा हूं मैं, ठीक है ना। कौन सी बता रहा हूं मैं? अलाइनमेंट शॉर्टकट की। अलाइनमेंट के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? एक तो आपके पास में होता है लेफ्ट अलाइनमेंट होता है, एक आपके पास में होता है डियर कौन सा राइट अलाइनमेंट होता है, और एक आपके पास में होता है कौन सा सेंटर अलाइनमेंट होता है, एक आपके पास में होता है लेफ्ट है, राइट है, सेंटर है, और एक अलाइनमेंट आपके पास में होता है यहाँ पे कौन सा जस्टिफाई, ठीक है ना, जस्टिफाई। ये चार आपके पास में अलाइनमेंट है। लेफ्ट की बात करते हो तो इसका शॉर्टकट की क्या रहता है? कंट्रोल प्लस में एल रहता है। राइट का शॉर्टकट की क्या रहता है? कंट्रोल प्लस में आर रहता है। सेंटर का क्या रहता है आपका? कंट्रोल प्लस में ई रहता है। जस्टिफाई का क्या रहता है आपका? कंट्रोल प्लस में जे रहता है आपका, ठीक है ना। ये चार शॉर्टकट की है आपके पास में, इसको जरूर याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। लेफ्ट है, राइट है, एंटर है और सॉरी सेंटर है आपका, और इसके अलावा जो है ना जस्टिफाई है बराबर बराबर, ठीक है ना। तो ये बढ़िया वाले हैं और इसका कंट्रोल प्लस में ई जो है इस सवाल का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। तो इसका आंसर क्या है? सेंटर अलाइनमेंट रखेगा ये आपका। पैराग्राफ सा बॉक्स देखा होगा ना आप लोगों ने ऐसा, है ना, एक ऐसे ऐसे इस तरीके से इस तरीके से पूरा भरा हुआ, चलिए सर जी, अगला सवाल क्या है? अरे वाह, क्या बात है, बहुत बढ़िया, कोई ट्रांसलेशन नहीं है। Consider the following statement regarding line spacing of a paragraph in MS Word. ला बताओ, पहला ऑप्शन है पी वाला, line spacing determine the amount of vertical space between line of text in a paragraph. Line spacing determine the amount of diagonal space between lines of text in a paragraph. Which of the following statement is are true और करेक्ट? एकदम आसान सवाल है, ठीक है ना, एक एकदम आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है ये। हम्म, सचिन जी आपने बिल्कुल सही समझा है और सत्यवान जी ने भी बिल्कुल सही सही समझा है। भट्ट, अखिल, दीप्ति, दीप्ति डी, ये दीप्ति डी क्या है? अच्छा, मेरे जैसे मेरा कोड आपको पता है ना सबको, S U N I L Sunil B, B का मतलब बिश्नोई है, सुनील बी बिश्नोई है। और ये कोड अगर यूज करोगे तो आपको on the spot heavy discount मिलेगा। अच्छा बहन वाला है, अच्छा सबको दी बोलना पड़े, ओके ठीक है बहन, हाँ तो सुनो, हम तो बोल देते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इसका सवाल का आंसर बड़ा आसान है, क्या भाई लाइन स्पेसिंग की बात कर रहे हो तो दो लाइनों के बीच में जो स्पेस आता है ना उसको आप लाइन स्पेसिंग के नाम से जानते हो। लाइन स्पेसिंग डायगोनल थोड़ा ना होता है यार, लाइन स्पेसिंग तो वर्टिकल होता है, बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, अच्छा लाइन स्पेसिंग के लिए तीन शॉर्टकट की है। एक तो होता है कंट्रोल प्लस में वन शॉर्टकट की होता है आपके पास में, एक शॉर्टकट की आपके पास में यहाँ पे होता है कंट्रोल प्लस में टू होता है, और एक आपके पास में यहाँ पे होता है कंट्रोल प्लस में फाइव होता है। ये तीन आपके पास में जो है ना वो शॉर्टकट की है। कंट्रोल प्लस में वन जो है ना वो क्या रहता है, ये आपके एक इंच का स्पेस जो है ना वो आपको दिलवाता है। दो क्या करेगा आपको, ये आपको दो इंच का स्पेस दिलवाएगा। यहाँ पे महानुभाव फंस जाते हैं आके, सोचते हैं पांच है तो पांच का दिलवाएगा, नहीं, ये एक पॉइंट पांच इंच का स्पेस जो है ना वो दिलवाएगा, डेढ़ इंच का स्पेस दिलवाएगा, ठीक है ना। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, सिंपल है, अच्छे से याद कर लेना आप लोग, ठीक है। बाय डिफॉल्ट कितना होता है, बिल्कुल सही है, बाय डिफॉल्ट वन पॉइंट वन फाइव होता है आपका, बाय डिफॉल्ट वन पॉइंट वन फाइव इंच होता है स्पेस आपका, ठीक है। तो इसको भी जरूर याद कर लेना है आपको, बाय डिफॉल्ट इतना रहता है। अच्छा, डायगोनल में कुछ मेजर भी करते हो क्या? डायगोनल में कुछ कोई चीज ऐसी है जो मेजर की है आपने कभी? डायगोनल में कुछ मेजर किया हो आपने कभी किसी जमाने में?
स्क्रीन साइज मेजर करते हैं, बिल्कुल सही कहा सत्यवान ने। ये यहाँ से लेके इस कॉर्नर से लेके, अरे भैया तो जाओ, इस कॉर्नर से लेके ये यहाँ तक, ये जो साइज है ना आपका, इसका ये स्क्रीन का साइज होगा आपका, इसको स्क्रीन साइज के नाम से जो है ना हम लोग जानेंगे। ये सारा स्क्रीन साइज है आपका। और स्क्रीन साइज जैसे ये क्या है, कितना है, ये 75 इंच का डिजिटल बोर्ड है, 75 इंच का बोर्ड है ये, तो 75 इंच ऐसे मेजर किया जाएगा आपका। कोई 86 बोर्ड होता है, 86, हाँ मैथ वाले गुरुजी होते हैं, उनको जरूरत पड़ती है, लंबे लंबे बड़े बड़े सवाल होते हैं, उनके सॉल्व करते जाते हैं, तो उनका डिजिटल बोर्ड 86 का आता है। ये डिजिटल बोर्ड आते हैं 65 इंच के, 75 के, 86 के, और भी शायद मेरे ख्याल से 95 के भी आते होंगे। हमारे तो ये भी वेला ही पड़ा है, ठीक है ना, हमारे तो काफी है, ठीक है ना। तो ये 75 इंच है। मोबाइल की स्क्रीन मेजर करोगे तो भी ऐसे ही, कोई भी स्क्रीन है, सारी स्क्रीन ऐसे डायगोनल मेजर की जाती है आपकी, ठीक है। चलिए सर अगला सवाल बताइएगा हमें, निम्नलिखित में से किस फोल्डर का उपयोग डिलीट किए गए ईमेल, ईमेल को स्टोर करने के लिए किया जाता है? लो भैया एकदम आसान सवाल है, कोई ऐसा है ही नहीं कि जिसको ना पता हो। इस क्लास का कोई ऐसा बालक ना लगे मुझे कि उसको ना पता हो इस सवाल का आंसर। हाँ ट्रैश ठीक बोला है आपने, ट्रैश, ठीक है ना, डिलीट होके सारा का सारा इस डिब्बे के अंदर ट्रैश, ठीक है ना। एक आवाज सी आती है ना, शू ऐसे करके चला जाता है उसके अंदर, ठीक है। स्पैम, स्पैम क्या होता है? स्पैम कह दो, जंक कह दो, ये कई बार आपके कंप्यूटर के अंदर जो है ना वो लंका लगा देते हैं, बल्क भी कह सकते हो आप लोग। इनबॉक्स प्राइमरी है। अच्छा इनबॉक्स के पास पास एक दो ऑप्शन और भी होता है ना, अपडेट होता है, फॉर्म्स होता है, प्रमोशन होता है, देखा है तुम लोगों ने कभी? ठीक है, देखा होगा कभी आप लोगों ने यहाँ पे, ठीक है ना। सर एक मंथ ही होता है सर कि हम अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, क्या मतलब सर? एक मंथ ही होता है सर कि हम अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। क्या सेट करने की बात हो रही है? ईमेल बम्बार्डिंग होता है, हाँ ईमेल बॉम्बिंग जिसको बोलते हैं स्पैम ही होता है आपका, सही बात है। वो आपने देखा होगा ना ऐसे वाले ऑप्शन आजकल, मतलब जैसे मेल के पार्टीशंस रहते हैं आपके अलग अलग ये वाले, ठीक है ना। एक इनबॉक्स रहता है, एक प्रमोशन रहता है, एक अपडेट रहता है, एक फॉर्म वगैरह करके कुछ होता है आपका, ठीक है ना। इस तरीके के ऑप्शंस बने होते हैं आजकल के लिए। ड्राफ्ट, जो अब मेल आपने सेंड कर दिया, नहीं किया एक्चुअली बना दिया, लेकिन आपने वहाँ उसको ड्राफ्ट में सेव हो जाता है, ठीक है ना। अन से एन सेंड मेल का हो गया आप लोग, किसी को सेंड नहीं किया, वही वाला है आपका ये, ठीक है ना। अगला सवाल क्या है कि which among the following port also called as mouse port. अच्छा माउस पोर्ट किसे कहते हो? ये तो कौन सा मुश्किल सवाल है तुम्हारे लिए, आसानी से बता सकते हो। माउस पोर्ट किसे कहते हो आप लोग? आपको याद होगा मैंने तुम्हें बताया था दो कलर के पोर्ट होते हैं, एक तो आपका होता है कौन सा, ग्रीन कलर का आपको दिखता है और एक आपको दिखता है कौन से कलर का, पर्पल कलर का दिखता है, ठीक है ना। ग्रीन कलर वाला ये पी एस टू पोर्ट जो है ना ये होता है आपका किसके लिए, माउस के लिए होता है, और ये पर्पल कलर वाला पी एस टू पोर्ट जो है ना ये होता है किसके लिए, आपका कीबोर्ड के लिए होता है, ठीक है ना, कीबोर्ड के लिए होता है। जरूर इनके कलर फिक्स होते थे पहले, ठीक है, अब तो खैर ये आते ही नहीं है आपके, लेकिन पहले कलर फिक्स होते थे इनके। तो पी एस टू जो है ना इस सवाल का वो ठीक आंसर रहेगा, ठीक है। <clears throat> चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ देता हूं होमवर्क के लिए, आप होमवर्क के रूप में बताइएगा मुझे कि इस पार्टिकुलर क्वेश्चन का ठीक आंसर क्या है, डिटेल से बताइएगा। मैं मिलूंगा अब आप लोगों को कल शाम को सही छः बजे, तब तक के लिए आप लोग जो है ना अपना ख्याल रखना। छः बजे से लेकर सात बजे तक हम आपको पढ़ाएंगे कल शाम को, जरूर आना। हमारा टेलीग्राम हैंडल है उसको जरूर ज्वाइन कर लेना आप लोग, ठीक है ना। और हमारा टेलीग्राम हैंडल क्या है आपको याद ही है, Sunil Sir टेस्ट बुक, ठीक है ना, Sunil Sir टेस्ट बुक, ये टेलीग्राम हैंडल है, इसको आप लोग जो है ना सारे के सारे जरूर ज्वाइन करना, ठीक है। कोई भी कोर्स अगर आपको लेना हो तो आप लोग प्लीज मेरा कूपन कोड जरूर यूज करना, वो क्या है, S U N I L Sunil B. इससे आप लोगों को जो है ना वो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। फिलहाल के लिए 90% सेल चल रही है, ठीक है ना, तो इस सेल का आप फायदा उठा सकते हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेल है, 90% सेल बहुत छोटी बात नहीं है, ठीक है। तो इसका फायदा उठाइएगा, मेरा कूपन कोड यूज करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह दे रखा है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना आप लोग, और के साथ में वीडियो को लाइक भी कर देना। शुक्रिया जी, ठीक है ना। आते रहे, हमारे गरीबों का भला करते रहे। अरे नहीं ऐसी बात नहीं, तुम कभी अमीर बनोगे, ठीक है ना। चलिए सर जी, बाय बाय, टेक केयर, राधे राधे। अपना ख्याल जरूर रखना और अपनों का भी ख्याल जरूर रखना। कल मिलते हैं आपको।